बोरिंग में गिरी भेड को बचाने उत्रे चाचा भतीजे की जहरीली गैस से दम घुटने से हुई मौत गोवर्धन राजिस्थान बॉर्डर के समीपवर्थी गाउं मुडसेरस में बोरिंग में गिरे भेड को बचाने में एक एक कर बोरिंग में उत्रे चाचा बतीजे की दम घुटने से मौत हो गई सूचना परे के तृत गामडों ने पुलिस प्रशासन को सूचना दे कर बोरिंग में पड़े चाचा बतीजे को कांटे डाल कर बहार निकाला मौके पर पहुंचे पुलिस प्रशासन ने अंबुलेंस के जरिये दोनों चाचा बतीजों को उपचार हेतू सामुदैक स्वास्त केंद्र पर पहुंचाया जहां चिकित सकों ने दोनों को म्रत गोशित कर दिया है प्राप्त जानकारी के अनुसाज शुक्रवार शाम करीब 6 बजे मुडसेरस निवासी सर्मन पटेलवा उनका भतीज़त धर्म सिंग जंगल से भेड़ चरा कर अपने घरों को वापस लोट रहे थी तब ही एक खेत में बने बोरिंग में एक भेड़ गिर गई भेड़ को बचाने गड़े में उतरे धर्म सिंग भी मूर्चित होकर गड़े में गिर गई तो शर्मन शोर मचा कर उसको बचाने बोरिंग मोतरा वो भी गड़े मोतरा तो बाहर नहीं निकल सका इस पर एक अन्य युवक मोहित भी बोरिंग पोतर निवर मूर्चित होता हुआ दिखाई दिया तो ग्रावडों नो उसको बाहर की तरफ खीच कर तुरंत उपचार के विजवा दिया प्रधान मोर्धवच पटेल वपपूर प्रधान बच्चु सिंग ने बताये कि घटना की सूचना पर गोवर्धन ठाना पुलिस वप्रशासन मौके पर पहुँच गए करीब 7.45 पर बोरिंग से निकले दोनों व्यक्तियों को सरकारी एंबुलेंस के द्वारा उपचार हेतु गोवर्धन सामुदाइक स्वास्त केंद्र पहुचाया जहां प्रया सुप्राम चिकित्सकों ने सर्मन बावन वर्ष पुत्र बूगल वद धर्मिसिंग 22 वर्ष पुत्र हकों को ब्रत गोशित कर दिया है गटना से गाउं में कोहराम मचा हुआ है सामुदाइक स्वास्त केंद्र प्रभारी डॉक्टर बीये से सुधिया ने बताया कि सर्मन वर्ष धर्मिसिंग दोनों की मौत हो चुकी है दोनों की मौत बोरिंग में जहरीली गैस से हुई प्रतीत होती है अब बेड़ को बच्चा गिर गो आम मतलब यह देड़ गे तो चा ना मैं अपका चा यह क्या गामला क्या गटना गे यह बोर था और वेड़ का बच्चा बचाने के लिए तो बचाने के लिए क्या हुआ था पूरी गटना क्या हुए पहले बेटा गया था नीचे क्या नाम इसका वह है धरम कितनी उम्र है लगवाग है इसके बचाने के लिए लिए लोगे जब बाप बेटे आप अच्छा नाम है धरम उमर के नाम पिता जी क्या है इंकी उम्र क्या है इन कि लेगवाग होगी अब अभी सर एक मामला यहां पर आया है क्या कुछ मामला है यह एंबुलेंस हमारे पास में स्वर्पत हम सर्मनाम के विक्ति आये जिनकी उमर लगवर पचास वरस्ती जैसा कि उनके साथ में आये वे परिवान जनों ने बताया कि कुवे के अंदर यह चले गए थे और उसके बाद में जहनी दी गयास के कारणी इंका महां पर दम गुटाया तो तत्काल हमारी हम पर टीम ने ड्युटी डॉक्टर डॉक्टर सचिन सर्मा हमारे फार्मसिश विसमुदावत ची मादनवाडबॉय ओम परकास और हमारे रविंदा त्यागी जी चीफ फार्मसिश द्वा हमारे श्रीमान सर्वन जी है वो ज्यादा देर तक सर्वाइब नहीं कर पाए है और उसके परस्टाद दुबारे अंबुले हैं साही जिसके अंदर एक बीस बाइस वर्सी वेक्ति जिसका नाम बताए जा रहा है कि अर्मो उनको भी जारिली गैस के कारण उनके भी अवस्त प्राइब नहीं थी ततकाल उनके परिवार जनों ने हमारे चिकेस सब्सक्राइब ने कर दोनों ही लाने में थोड़ी देर हुई है जी सर बताए आज गाओं में रखटना हुई है क्या कुस्स मामला क्या हुआ है हमारे ठाना चेतर की अंतर गयत मुर्सेर गाओं में एक दुखर गटना हुई है एक भेड़ की पच्छा किर गया कुई में उसे निकालने के लिए चचा बती जे दोनों गए अच्छाप लड़का गया और उसे नहीं निकाल पाया उसमें घैस भनी और वप्र बहोश होगे उसे निकालने के जज़ता गया दोनों उसमें अंदर बहोश होगे गाओं के अथक प्रयाच से और हम लोग उन्हें बाहर निकाला यहां तक लेकर आइए यहां उनके शार्थ होगे, खतम होगे, अफसोच है, अब एम की कहरवई की जाएंगे. क्या को सुपर रही हूँ, क्या का नाम है उनको है? सर्मन नाम है, उसके चाचा का, और हुक को उप्रण के जाएंगे.